पूछो जरा पूछो क्या हाल है, हाल मेरा बेहाल है, कोई समझ न पाए क्या रोग सताए, कोई जाए जरा ढूंढ के लाए, न जाने कहाँ दिल खो गया।
Hi friends, aaj ki is video में हम कुछ इस प्रकार से video एडिटिंग करने वाले हैं, जैसा कि आप video के स्टार्टिंग में देख चुके हो। तो फ्रेंड, इस video को बनाने के लिए हमें एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी जिसका नाम है kinemaster। तो इसे आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड, एडिटिंग के लिए अपने kinemaster एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ पर हम अपने kinemaster एप्लीकेशन में आ गए हैं। आने के बाद यहाँ पर हमें प्लस के आइकन पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर हम 16.9 का रेशियो लेंगे। लेने के बाद यहाँ पर हमें क्रिएट पर क्लिक कर देना है। अब हम फ्रेंड यहाँ पर सबसे पहले अपने photo को ऐड करेंगे। तो जिस भी फाइल में photo है आपका, उस फाइल को ओपन कर लेना है एंड यहाँ से आपको अपने फोटोज को ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद यहाँ पर इसकी ड्यूरेशन को आप अपने अकॉर्डिंग घटा बढ़ा सकते हो। आप जितने सेकंड का बनाना चाहते हो उतने सेकंड का यहाँ पर आप रख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आपको पेन एंड जूम में आना है और जो ये हमें दो लाइनें दिखा दी रही हैं इस पर हमें कुछ इस प्रकार से टच करके बराबर कर देना है और photo को हमें दोनों फिंगर से जूम करके फुल स्क्रीन में सेट कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, कुछ इस प्रकार से। उसके बाद यहाँ से बैक आएंगे और यहाँ पर नीचे के साइड में आना है तो यहाँ पर इसकी बैगनेट को ऑन कर देना है एंड यहाँ से हम बैक आ जाएंगे। अब फ्रेंड, इसमें अपना ब्लर इफेक्ट डालेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर इफेक्ट में आना है एंड यहाँ से बेसिक इफेक्ट में आएंगे तो यहाँ से हमें फर्स्ट वाले को सिलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से बैक आएंगे और यहाँ पर इसकी साइज को हमें फुल स्क्रीन में अप्लाई कर देना है एंड यहाँ से बैक आएंगे और यहाँ पर इसकी ड्यूरेशन को हमें यहाँ पर एंड तक कर लेना है। करने के बाद यहाँ से बैक आएंगे, स्टार्टिंग पोजीशन पर आ जाना है। अब फ्रेंड्स, इसमें अपना एक टेम्पलेट video ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने टेम्पलेट को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड, मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि मैं यहाँ पर जितने भी फोटोज और वीडियोज का यूज करूंगा उनका सबका लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने टेम्पलेट को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद नीचे के साइड में आना है तो यहाँ पर स्प्लिट स्क्रीन में आना है और इसे हमें फुल स्क्रीन में कर लेना है एंड यहाँ से हम बैक आ जाएंगे। तो यहाँ पर मैं और नीचे के साइड में आना है तो यहाँ पर हमें क्रोमा की में आना और इसे हमें एनेबल कर देना है एंड यहाँ पर जो की का कलर है हमारा ब्लू ही होना चाहिए और इसे हमें ऐसे करके इसे एडजस्ट कर लेना है एंड यहाँ से हम बैक आ जाएंगे। अब फ्रेंड, इस video को हमें एक बार सेव कर लेना है तो उसके लिए यहाँ पर इस ज़ीरो पर क्लिक करना है और यहाँ पर हमें सेव एज video पर क्लिक कर देना और हमारा video सेव होना स्टार्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड, जब तक हमारा video सेव हो रहा है, अगर आपने हमारे video को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कर देना। तो फ्रेंड, यहाँ पर हमारा video सेव हो चुका है। सेव होने के बाद यहाँ से हम बैक आ जाएंगे और यहाँ पर इसको सिलेक्ट करना है, ब्लू स्क्रीन वाला video को यहाँ से डिलीट कर देना है और इस इफेक्ट को भी हमें डिलीट कर देना है। एंड यहाँ पर हम दोबारा से लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने video को ऐड कर लेते हैं। जिस video को अभी अभी एक्सपोर्ट किया था तो उसी वाले video को यहाँ से आपको ऐड कर लेना है।
ऐड करने के बाद नीचे के साइड में आना है तो यहाँ पर हमें ब्लेंडिंग में आना और इसे हमें स्प्लिट स्क्रीन करके फुल स्क्रीन में कर देना है। और यहाँ से हम बैक आ जाएँगे। तो यहाँ पर हमें और नीचे के साइड में आ जाना है तो यहाँ पर हम आ जाएँगे क्रोमा की में और इसे हमें एनेबल कर देना है। एंड इसे हमें कुछ इस प्रकार से एडजस्ट कर लेना है अच्छे से। करने के बाद यहाँ से हम बैक आ जाएँगे। अब फ्रेंड यहाँ पर हम फ़र्स्ट वाले photo को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हमें कोने के साइड में थ्री डॉट पर क्लिक करना है और इसे हमें डुप्लीकेट एज लेयर बना लेना है। बनाने के बाद यहाँ पर हम दोबारा से थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे और इसे हमें सेंड टू बैक कर देना है। और यहाँ पर इसकी साइज़ को हमें कुछ इस प्रकार से जूम करके इस फ्रेम में अच्छे से सेट कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, कुछ इस प्रकार से आपको फ़ोटोज़ को जूम करके फ्रेम में अच्छे से फिट कर लेना है। फिट करने के बाद यहाँ से हम बैक आ जाएँगे। अब फ्रेंड, इसमें अपना म्यूज़िक का टेम्पलेट video ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएँगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएँगे और यहाँ से अपने म्यूज़िक वाले टेम्पलेट video को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने टेम्पलेट को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ पर हमें नीचे के साइड में आ जाना है। तो यहाँ पर हम आ जाएँगे ब्लेंडिंग में और इसे हमें स्क्रीन कर देना है। एंड यहाँ पर इसकी साइज़ को हम थोड़ा सा जूम करेंगे। जूम करने के बाद लाना है यहाँ पर हमें नीचे के साइड में इसे ऐसे करके सेट कर देना है। सेट करने के बाद यहाँ से हम बैक आएँगे और स्टार्टिंग पोजीशन पर आ जाना है। अब फ्रेंड्स इसमें अपना एक टेक्स्ट पीएनजी ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएँगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएँगे और यहाँ से अपने टेक्स्ट पीएनजी को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने टेक्स्ट पीएनजी को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ पर इसकी साइज़ को हम थोड़ा सा छोटा करेंगे। छोटा करने के बाद लाना है कुछ इस प्रकार से इस म्यूज़िक के ऊपर हमें ऐसे करके इसे सेट कर देना है। सेट करने के बाद यहाँ से बैक आएँगे और यहाँ पर इसकी ड्यूरेशन को हमें यहाँ पर video के एंड तक कर लेना है। करने के बाद यहाँ से बैक आएँगे, स्टार्टिंग पोजीशन पर आ जाना है। अब फ्रेंड इसमें अपना एक टेम्पलेट video ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएँगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएँगे और यहाँ से अपने टेम्पलेट को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने टेम्पलेट को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद स्प्लिट स्क्रीन में आना और इसे हमें फुल स्क्रीन में कर लेना है। एंड यहाँ से हम बैक आ जाएँगे तो यहाँ पर मैं और नीचे के साइड में आना है तो यहाँ पर मैं ब्लेंडिंग में आना और इसे हमें स्क्रीन कर देना है। एंड यहाँ से हम कुछ इस प्रकार से बैक आ जाएँगे। तो फ्रेंड हमारा स्टेटस video कंप्लीटली बनकर तैयार हो चुका है। इसमें सॉन्ग आप अपने हिसाब से लगा सकते हो। तो सॉन्ग लगाने के लिए सिंपली आपको इस ऑडियो के सेक्शन में जाना है। एंड यहाँ से आपको सॉन्ग में आना है और यहाँ पर आप जिस सॉन्ग को ऐड करना चाहते हो उस सॉन्ग को यहाँ से आप ऐड कर सकते हो। तो उसके लिए यहाँ पर आपको सॉन्ग पर क्लिक करना है, प्लस के आइकन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपका सॉन्ग नीचे के साइड में ऐड हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड आपको video को थोड़ा सा प्ले कर कर दिखाते हैं। तो देख सकते हो फ्रेंड हमारा video कुछ इस प्रकार से बनकर तैयार हुआ है। अब इसे अपने फ़ोन में सेव करने के लिए यहाँ पर आपको ऊपर के साइड में सरो पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको क्वालिटी अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो और यहाँ पर आपको सेव एज video पर क्लिक कर देना है और आपका video सेव होना स्टार्ट हो जाएगा।